नमस्ते, Sinewave के वीडियो लर्निंग सेशन में आपका स्वागत है। आइए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं टैक्सबेस के थ्रू टीडीएस सॉफ्टवेयर से आप 15G जो फॉर्म होता है कैसे प्रिपेयर करके अपलोड कर कर सकते हो। तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी मेरा जो एसएससी है उसको सिलेक्ट कर लिया हूँ। 15G basically form होता है आपका non deduction of TDS on interest, जो आपको बैंक में सबमिट करना पड़ता है। सो, उसे प्रिपेयर करने के लिए हमें आना है ई फाइलिंग में। ई फाइल, यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा 15G और 15H, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ स्क्रीन आएगा। आपको यहाँ कौन से फाइनेंशियल ईयर के लिए फाइल करना है फॉर्म, उसे सिलेक्ट कर लीजिए। उसे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको कौन सा फॉर्म है वो कौन से क्वार्टर के लिए वो चूज़ करना है, फिर यहाँ अपडेट करना है। सो, यहाँ अभी डेमो के लिए मैंने डेटा प्रिपेयर करके रखा है। सो, यहाँ आपको कोई भी ऐड करना होगा डिटेल्स, तो उस पर आपको ऐड पे क्लिक करना है। इस तरीके से आपको स्क्रीन आएगी। सो, ये स्क्रीन आपको डेमो के लिए मैंने पहले से ही फिल करके रखी है। सो, इसके ऊपर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ आपको इस तरीके की डिटेल्स जो है फिल करनी है। भी जैसे यहाँ आपको यूआईएन नंबर है, नेम है, पैन है, स्टेटस है, उनका एड्रेस है, लोकेलिटी है, फिर उनका जो पेमेंट है वो डिटेल्स है, फिर आप ये जो पेमेंट है किसके अगेंस्ट, नेचर ऑफ इनकम कौन सा है, कौन से सेक्शन के अंडर है और अमाउंट ऑफ इनकम कितना है वो यहाँ अपडेट करके आप यहाँ सेव करना है। ये सेव करने के बाद इसे आप कैंसिल करके यहाँ आप देखते हो तो ये बेसिक डिटेल्स में एसएससी की डिटेल्स है, इनकम डिटेल्स में उसकी पेमेंट डिटेल्स है। सो यहाँ सारी डिटेल्स जो है ये अपडेट होगी। ये इस तरीके से डिटेल्स अपडेट होने के बाद आपको अगर ये डिटेल्स अभी यानी जो ये तीन एसएससी का फॉर्म 15G जो है आपको सबमिट करना है तो यहाँ आपको क्लिक करना होगा एक्सपोर्ट सीएसवी। एक्सपोर्ट सीएसवी होने के बाद ये जो डिटेल्स है आपके सीएसवी फाइल फॉर्मेट में एक्सपोर्ट होगी, जिसमें दो फाइल सेपरेट होगी। एक तो आएगी बेसिक डिटेल्स और दूसरी आएगी इनकम डिटेल्स। सो अब ये जो डेटा है आपका सक्सेसफुली एक्सपोर्ट हो चुका है। सो उसने ये जो डेटा है डीएमएस लोकेशन पे यानी फाइल्स जो है स्टोर की है, इसे आप ओके बोलते हो तो वो लोकेशन डायरेक्टली ओपन करेगा। यहाँ आप देख सकते हो बेसिक डिटेल की सीएसवी फाइल, इनकम डिटेल्स की सीएसवी फाइल। अब इसे आपको अपलोड करने के लिए इनकम टैक्स पोर्टल पे लॉगिन करना है। सो वो दिखाने के लिए यहाँ से मैं क्लोज करता हूँ। यहाँ आता हूँ online services, TDS online services. TDS online services में आने के बाद आपको यहाँ लॉगिन टू आईटीडी बटन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब आपके सॉफ्टवेयर से जो लॉगिन क्रेडेंशियल्स है वो लेके इनकम टैक्स पोर्टल पे डाइवर्ट होगा और सॉफ्टवेयर से जो भी आपके लॉगिन क्रेडेंशियल्स है वो पोर्टल पे फेच होगा।
सो यहाँ इस तरीके से आपकी डिटेल्स जो है फेच होगी। फिर हमें आना है ई फाइल में income tax form, file income file income tax forms. यहाँ आने के बाद आपको वेरियस फॉर्म्स दिखाई देंगे। यहाँ आप 15G पे आइए, यहाँ फाइल नाउ के ऊपर क्लिक करना है। फाइल नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सबमिशन मोड ऑनलाइन करना है। आपका फाइलिंग टाइप ओरिजिनल, कौन से फाइनेंशियल ईयर के लिए, फिर यहाँ कौन से क्वार्टर के लिए, फिर यहाँ आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस ऑप्शन में आएंगे। यहाँ आपको लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। यहाँ बेसिक डिटेल्स में प्रोवाइड डिटेल्स पे क्लिक करना है। फिर यहाँ आपको दिखाई सकता है basic details, attach CSV file, income details, attach CSV file. So यहाँ आपका जो बेसिक का जो सीएसवी फाइल है और यहाँ इनकम डिटेल्स का जो सीएसवी फाइल है अटैच करना है। यहाँ प्लेस में आप जहाँ से रिटर्न ये फॉर्म फाइल कर रहे हो वो प्लेस देना है। ये डिटेल्स देने के बाद ये आपको सेव बटन जो है एक्टिवेट होगा। इसके ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपका जो 15G का फॉर्म है पोर्टल के ऊपर सबमिट हो जाएगा। सो, इस तरीके से आप सॉफ्टवेयर के ज़रिए आपके एसएससी का 15G का जो फॉर्म है इनकम टैक्स पोर्टल पे अपलोड कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। नए वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ आपके सामने पेश हो गए। तब तक के लिए धन्यवाद।